मैं तो कोशिश करूंगा, <laughs> ये मेरा काम है, मैं पत्रकार हूं। पवन जी, जितना आप बता सकते हैं उतना। मैं तो हाँ।
देखिए, मैं वैसे कह रहा हूं, मेरी आपकी मित्रता या जो भी हमारे प्रोफेशनल संबंध जो हैं, ये भी डायनामिक हैं।
हाँ।
रिश्ते भी बदलते हैं, रिश्तों में डायनामिज्म रहता है, रिश्ते स्थिर नहीं रहते, बदलते रहते हैं, क्योंकि ये प्रकृति का नियम है।
हाँ, ठीक है। अच्छा, ठीक है, ठीक है, ओके। अब मैं इसमें सवाल जोड़ देता हूं, तो क्या कांग्रेस पार्टी किसी भी हद तक जा सकती है? <laughs> मेरे कहने का मतलब क्या?
लोकतंत्र को बचाना हो, संविधान को बचाना हो, तो हम वैसे भी किसी भी हद तक गए हैं।
हाँ,
rahul gandhi 4000 किलोमीटर पैदल चले पसीना बहाते हुए। हद की बात तो आप कांग्रेस से मत पूछिए, किसी भी हद तक, किसी भी हद तक।
मैं ये पूछ रहा हूं, क्या सीधे क्या क्या Chandrababu Naidu को प्रधानमंत्री पद ऑफर किया जा सकता है? क्योंकि ये वो एक ऐसा ऑफर होगा।
अब ये तो अब आप ये ऐसी बातें कर रहे हैं कि ये तो पूरा गठबंधन बात, बातें करेगा, आपस में चर्चा करेगा, इसमें एक अकेला कोई व्यक्ति नहीं बोल सकता है, ना बोलना चाहिए। लेकिन मैं एक, एक जनरल वे में आपको पूछ रहा हूं कि बता रहा हूं आपको कि देखिए, इस देश को स्वतंत्र कराने के लिए कांग्रेस किसी भी हद तक गई थी। इस देश के संविधान को बता, बचाने के लिए, न्याय लाने के लिए rahul gandhi पैदल चले 4000 किलोमीटर। तो आप हद की बात मत कीजिए, हम किसी भी हद तक जाएंगे लेकिन इस देश को बचाएंगे।
बहुत बढ़िया पवन जी, इसी में बहुत कुछ छुपा हुआ है। और nitish kumar, nitish kumar क्यों आएंगे मुझे बताइए? वो अभी अभी कह के गए हैं, अभी अभी कह के गए हैं वो कि अब हम इधर उधर हो गए थे, अब हम कहीं नहीं जाएंगे, यही रहेंगे।
आप नामों पे चल रहे हैं। अरे आप चेहरों की और नाम की बात कर रहे हैं, मैं मुद्दों की बात कर रहा हूं, मैं और गंभीर बात कर रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी के डीएनए के विषय में मैं आपको बता रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी का ऐसा डीएनए है, हम किसी भी हद तक जाएंगे देश को बचाने के लिए, इस देश की जो एक, एक ताना बाना है सामाजिक, उसको बचाने के लिए, जिसको छिन्न भिन्न करने में कोई कसर नहीं छोड़ी हमारे भगवान के नॉन बायोलॉजिकल अवतार ने, उसको बचाने के लिए हम कुछ भी करेंगे।